Hello, my name is Prashant और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि कन्वर्जन ट्रैकिंग सेटअप किस तरीके से करेंगे। कि जब भी आप गूगल का एड्स आप स्टार्ट करोगे तो सबसे पहले आपको ये ज़रूरी है कि आपका जो है जो ऐड बना रहे हो उससे आपके सेल्स हो रहे हैं कि नहीं, प्रॉफिटेबिलिटी हो रही है कि नहीं। तो कन्वर्जन को ट्रैक करना सबसे इंपॉर्टेंट होता है। तो आज हम लोग इस चीज़ को अच्छे से सीखते हैं। तो आपको जैसे आप गूगल एड्स में लॉगिन करोगे, लॉगिन करने के बाद आप टूल्स एंड सेटिंग्स पे जाइएगा। टूल्स एंड सेटिंग्स पे आपको आएगा मेजरमेंट। मेजरमेंट के नीचे में ऑप्शन है कन्वर्जन। कन्वर्जन पे आप क्लिक करोगे। कन्वर्जन पे क्लिक करने के बाद आपके पास ऑप्शंस आएंगे। ये सारे मेरे स्टूडेंट्स के प्रोजेक्ट हैं। तो यहाँ पे दिख रहा है दो चीज़ें, conversion action and conversion sets, action set. तो आप ये दो को सबसे पहले हम लोग कन्वर्जन एक्शन पे जाते हैं और आपको क्रिएट करनी है। प्लस पे जो ब्लू आइकॉन है इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे डिसाइड करना पड़ेगा आपको कि आपका जो है वेबसाइट है या ऐप है या फ़ोन कॉल या कुछ भी अगर डेटा आप बाहर से अगर आपने लिया है उसको इंपोर्ट करके वहाँ पे अगर ऐड चलाए हो कस्टमाइजेशन ऐड, तो उस केस में जो इंपोर्ट का ऑप्शन रहता है। जहाँ से हम लोग फॉर एग्जांपल मैं वेबसाइट के लिए अभी बताता हूँ। वेबसाइट पे हम लोग क्लिक करेंगे। वेबसाइट पे क्लिक करने के बाद आपका कन्वर्जन किस वे से आगे बढ़ेगा, तो यहाँ पे आप चाहो तो यहाँ पे कैटेगरी आप डिसाइड कर सकते हो या फिर आप सेलेक्ट कर सकते हो कि जो भी वेबसाइट है। फॉर एग्जांपल अगर चाहते हो वेबसाइट से कुछ परचेज हो और या फिर आप चाहते हो लीड जनरेट करना, तो आप वो भी लीड फॉर्म भी आप कर सकते हो। तो जैसे मान लो कोई आपके वेबसाइट पे जाने के बाद इंक्वायरी फॉर्म फिलअप करता है, जैसे इंक्वायरी फॉर्म वो फिलअप करता है तो वो एक thank you form जो है, thank you का एक पेज बन जाता है। जैसे फॉर्म सबमिट हो जाता है तो गूगल को पता चल जाएगा कि आप किसी ने इंक्वायरी फॉर्म फिलअप किया, that is called one conversion. तो इस तरीके से आप एक सबमिट लीड फॉर्म कर सकते हो। कन्वर्जन का नाम आप चाह देना, तो मैं चाहता हूँ एक नाम इसको भी आप दे सकते हो, टेस्ट में नाम दे रहा हूँ। अगर आपकी कन्वर्जन की वैल्यू है तो वैल्यू भी दे सकते हो, नहीं वैल्यू है तो नहीं भी दे सकते हो। कन्वर्जन वैल्यू मैं बताता हूँ क्या होता है। जैसे use the same value of each conversion, use different value for each conversion. अब अगर मान लो कोई प्रोडक्ट अगर आपका सेल होता है तो उस प्रोडक्ट की अगर वैल्यू अगर 100 रुपये है, कहने का मतलब 100 रुपये आप प्रॉफिट कर रहे हो, तो उस केस में आप यहाँ पे क्या कर सकते हो कि उसकी वैल्यू यहाँ पे डाल सकते हो। जैसे मान लो कि आपको अगर एक दिन में 100 प्रोडक्ट सेल हुआ और अगर 100 रुपीज़ प्रॉफिट हुआ तो आपकी कन्वर्जन वैल्यू वहाँ पे 100 इंटू 100 आपको आ जाएगा। अगर डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू है, जैसे मान लो आप ई कॉमर्स डोमेन में देखते हो कोई प्रोडक्ट 100 रुपये का है, कोई प्रोडक्ट 500 रुपये का है, कोई 1000 रुपये का है, उस केस में हम लोग ये सेकेंड ऑप्शन यूज करेंगे। और अगर आपके पास कुछ वैल्यू नहीं है, जैसे मान लो इंक्वायरी फॉर्म हम लोग जनरेट कर रहे हैं तो उसमें कुछ पता नहीं है कि कितना वो कन्वर्ट होगा नहीं होगा, तो उस केस में आप ये don't use नहीं भी कर सकते हो।
जैसे मैंने ई कॉमर्स की बात किया, जो डिफरेंट वैल्यू की मैं बताता हूँ, जैसे use different value for each conversion, उस केस में आप यहाँ पे जो परचेज कर सकते हो, ऐड टू कार्ट कर सकते हो और या फिर बिगिन चेक it out कर सकते हो। तो ये सारे ऑप्शन यहाँ पे ऑप्शन है जो कि आप यूज कर सकते हो, जहाँ पे आपका कन्वर्जन वैल्यू क्लियर नहीं होगा कि एक प्रोडक्ट सेल या फिर लीड जनरेट करने के बाद मैं कितना एक्सपेक्ट करूँ, तो उसके अकॉर्डिंग जो है आप वो यूज कर सकते हो। तो I hope कि सेम वैल्यू फॉर इस कन्वर्जन क्लियर हो गया, same different value for different product हो जाएगा। और अगर आपको ये चीज़ें नहीं करनी है तो आप don't use कर लो। नेक्स्ट आते हैं how many conversion to count per click. कभी कभी क्या होता है कि आप चाहते हो कि मुझे कन्वर्जन वैल्यू ये काउंट पर क्लिक के हिसाब से कैसा हो, तो वहाँ पे एवरी भी कर सकते हो और वन बाय वन भी कर सकते हो। और ये जो क्लिक जो थ्रू रहेगा, आप चाहोगे 30 डेज 1 डेज कन्वर्जन के विंडो के अकॉर्डिंग रहेगा। तो इसके अकॉर्डिंग आप ये अपना एक मॉडल सेट कर सकते हो, एट्रीब्यूट मॉडल, और यहाँ पे क्रिएट एंड कंटिन्यू पे क्लिक करोगे। जैसे क्रिएट एंड कंटिन्यू पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा code it install the tag yourself. आप चाहो तो खुद से भी यूज कर सकते हो। जैसे टैग पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको दिख रहा है गूगल टैग, ये कोड आपको कहाँ पे डालना है, वेबसाइट के हेडर पार्ट में डालना है। जैसे मान लो ये वेबसाइट है, आप यहाँ पे वेबसाइट में जाओगे तो जो हेडर का जो पार्ट होता है यहाँ पे आप देख रहे हो, यहाँ पे ऑलरेडी गूगल टैग मैनेजर यहाँ पे सेटअप किया हुआ है। तो सेम चीज़ जो है यहाँ पे गूगल टैग जो है आपको वेबसाइट के हेडर में यूज करना है। और अगर आप खुद से नहीं करने वाले हो तो ईमेल the tag, आप ये इस टैग को आप किसी को डेवलपर को आप ईमेल भी कर सकते हो। और यहाँ पे आप ईमेल एड्रेस यहाँ पे मेंशन कर दोगे और मेंशन करने के बाद आप उनको सेंड कर सकते हो। आप चाहो तो गूगल टैग मैनेजर, अगर आपके पास ऑलरेडी वेबसाइट में गूगल टैग मैनेजर है तो उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे जो मेनली वहाँ पे आपको जो है मीन्स इंस्टॉल करना पड़ेगा और इंस्टॉल करने के बाद आप टैग कर सकते हो। तो इसको हम लोग बाद में देखते हैं। पहले ये जो फर्स्ट दो ऑप्शन जैसे इंस्टॉल है तो आप ये खुद से आप वेबसाइट जब भी बनाओगे तो आप ट्राई करना कि हेडर में डाल देने के लिए, तो ऑटोमेटिक आपका ट्रैकिंग हो जाएगा कि आपके वेबसाइट पे कितने लोग आए हैं, कितने फॉर्म फिलअप किया है। अगर आपने वैल्यू अमाउंट डाल दिया तो आपका कितना प्रॉफिट हुआ है गूगल एड्स, ये भी आपको क्लियर हो जाएगा। ईमेल करना है तो ईमेल भी कर सकते हैं। इसके लिए मैं अलग से वीडियो बताऊँगा, क्योंकि मैं गूगल टैग मैनेजर इंस्टॉल करने के साथ साथ आपको यहाँ से किस तरीके से इंटीग्रेट करते हैं मैं दोनों उस वीडियो में बताऊंगा। तो इस वे से अगर इस वे से हम लोग क्या कर सकते हैं, जो गूगल का जो कन्वर्जन ट्रैकिंग सेटअप है आप सेटअप कर सकते हो। और जब भी ये ट्राई करोगे, जब भी सेटअप करोगे तो गूगल एड्स रन करने से पहले सेटअप करोगे तो बहुत अच्छा होता है। नॉर्मली क्या होता है कि नॉर्मल कुछ कुछ लोग जो है ऐड रन करते हैं, फिर बाद में पता चलता है कि परफॉर्म नहीं कर रहा है, फिर वो कन्वर्जन ट्रैकिंग लगाते हैं, तो वहाँ पर पैसे आपके वेस्ट होते हैं। तो ये सबसे पहले मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि आपको वो ऐड रन करने से पहले आपको ये चीज़ें पहले करनी पड़ेगी ताकि आप ऐड को अच्छे से ट्रैक कर पाओगे। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नए टॉपिक के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए गुड बाय।